नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राजन बाबू है। हम लास्ट वीडियो में जो अध्ययन कर रहे थे, SEE Learning का अध्ययन हम कर रहे थे, और SEE Learning से संबंधित जो भी कॉन्सेप्ट हैं उन सब कॉन्सेप्ट पर हमने थोड़ा सा बातचीत की थी कि ये कॉन्सेप्ट क्या है, एनईपी 2020 से इसका क्या रिलेशन है, आखिर इसकी आवश्यकता क्यों पड़ी, इसका इम्पोर्टेंस क्या है, और इसका बेसिक एक कॉन्सेप्ट हमने देखा था कि इसका बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है। और मैंने आपसे चर्चा की थी कि नेक्स्ट वीडियो में हम जो देखेंगे, हम देखेंगे SEE Learning के विकास का इतिहास, विकास का इतिहास कि आखिर ये डेवलप हुआ कैसे है, कैसे ये डेवलप हुआ है, पूरा इसकी जो विकास क्रम है वो हम यहाँ पर जानने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो बहुत ही एक नया कॉन्सेप्ट है, जैसा कि मैंने पिछले लास्ट वीडियो में भी आपको बताया, बहुत ज़्यादा इसका बहुत ज़्यादा प्राचीन इतिहास है नहीं। तो 1990 से ही शुरू करते हैं हम बात। 1990 में एक संस्था बनाई गई और उस संस्था का नाम रखा गया C A S E L, C A S E L। एक संस्था बनाई गई, कहाँ बनाई गई? यूएसए में बनाई गई। USA United States of America. चूंकि वो देश काफ़ी लंबे समय पहले से उसमें लोकतंत्र है, डेमोक्रेसी है, बहुत मजबूत एक राष्ट्र के तौर पर है और वहाँ रिसर्च वगैरह पे काफ़ी कुछ खर्चा भी किया जाता है। तो एक संस्था बनाई गई कैसे, तो क्या है इसका कोलैबोरेटिव, कोलाब, तो कोलाब होता है ना, जैसे रील्स में कोलैब करते हैं, रील्स में कोलाब करते हैं, तो उसकी तरह मीनिंग में दिक्कत हो जाए तो एक बार सवाल लेना है ना, हो सकती है। तो collaborative for academic, collaborative for academic, ये मीनिंग गलती होगी ना, हाँ, collaborative for academic social and ethical learning and emotional learning, sorry, collaborative for academic social and emotional learning. तो एक संस्था बनी CASEL के नाम से, और ये क्या कर रही थी, कोलाब का मतलब होता है मिलजुल करके काम करना है ना, एकेडमिक शिक्षा के क्षेत्र में, सामाजिक के क्षेत्र में और भावनात्मक शिक्षा, इन तीन के क्षेत्र में क्या कर रही थी, काम कर रही थी। नेक्स्ट जो डेवलपमेंट होता है वो होता है 1995 में, और वो डेवलपमेंट किया जाता है Daniel Goleman के द्वारा। हिंदी में ही लिख देता हूँ ना, Daniel Goleman के द्वारा।
क्या किया जाता है? इन्होंने एक पुस्तक लिखी जो जिसका जिक्र मैंने लास्ट वीडियो में भी किया था, और उस पुस्तक का नाम है emotional intelligence. Emotional intelligence why it's more important, more important than IQ. तो उन्होंने एक बुक लिखी 1995 में, EmotionalIntelligence, भावनात्मक बुद्धिमत्ता, और यह EmotionalIntelligence या इंटेलिजेंट क्वोशेंट, बुद्धि लब्धि से क्यों ज्यादा महत्वपूर्ण है। Daniel Goleman आज भी सक्रिय हैं, आज भी काम कर रहे हैं। आजकल ये जो काम कर रहे हैं वो किसमें कर रहे हैं? EmoryUniversity, जो लास्ट वीडियो में जो मैंने बताया था वहां पर। तो ये पुस्तक आई। जब ये पुस्तक आई तो इस पुस्तक के आने के बाद एजुकेशन के फील्ड में काफी कुछ बदलाव हुए, एकेडमिक स्तर पर भी काफी कुछ बदलाव हुए। उसी साल Daniel Goleman ने ही एक संस्था बनाई, उस संस्था का नाम रखा C R E O I, और उसका नाम क्या रखा? C R E O, C R E I O, organisation last में आएगा ना, हम्म, ऑर्गेनाइजेशन लास्ट में आएगा तो ओ सबसे लास्ट में, तो क्या रखा? C R E I O, एक संस्था बनाई। संस्था का नाम क्या था? कंसोर्टियम, कंसोर्टियम, ठीक है, consortium for research, consortium for research. Consortium किसको कहते हैं? जब लोग साथ मिलकर के, एक संस्था मिलकर के, कुछ व्यक्ति मिलकर के एक काम करते हैं तो उसको कंसोर्टियम कहते हैं। तो ये कंसोर्टियम एक किस लिए बनाई गई? रिसर्च करने के लिए। और रिसर्च किसके लिए की गई थी? इन EmotionalIntelligence, यानी कि भावनात्मक बुद्धिमत्ता पर रिसर्च करनी थी। और कहाँ करनी थी? इन ऑर्गेनाइजेशंस, यानी कि जो संस्थाएं हैं विभिन्न प्रकार की, शैक्षणिक संस्थाएं या फिर दूसरी संस्थाएं, उन सभी में ये जो EmotionalIntelligence है लोगों की, उस पर काम करने के लिए एक संस्था बनाई गई उन्नीस सौ पचानवे में Daniel Goleman के द्वारा। ठीक है, फिर इन्होंने कई सारी यूनिवर्सिटीज के साथ काम किया और काम करने के बाद में उन्होंने एक नया प्रोग्राम डेवलप किया, एक नया प्रोग्राम इन्होंने डेवलप किया और उस प्रोग्राम का नाम रखा इन्होंने SEL, यानी कि SocialEmotionalLearning।
एक प्रोग्राम डेवलप किया, उसका नाम रखा SEL, SocialEmotionalLearning उसको नाम दिया। ये जो SEL था इसमें पांच फील्ड जो है वो निर्धारित किए गए। कौन से ध्यान, ध्यान दिया गया? SelfAwareness, self regulation, social skills, empathy और इस तरीके के चार पांच चीजों का इसमें जो है वो विकास किया गया। सेल्फ मोटिवेशन, तो पांच चीजें इसमें, पांच कौशलों का इसमें जिक्र किया गया, जिनके बारे में हम विस्तार से आगे देखेंगे। फिर आ जाता है आपका इसके बाद में साल 2000, और साल 2000 में SEL को क्या कर देते हैं, 2000 में सभी स्कूल्स में एजुकेशनल जो इंस्टीट्यूट्स हैं उनमें SEL प्रोग्राम जो है वो शुरू कर दिए जाते हैं। तो शुरुआत में अमेरिका के ही कई सारे स्कूलों में ये जो है ये प्रोग्राम शुरू होते हैं। सन 2000 में ये शुरू कर दिए जाते हैं। ये चीजें आगे बढ़ती रहती हैं और आगे बढ़ते बढ़ते 2010 आता है और 2010 में क्या होता है कि SEL और CREIO का जो है वो क्या कर देते हैं, ये एक तरीके से एक रूपता उसमें लेकर के आ, आ जाते हैं या उनमें एकीकरण ये कर देते हैं एक तरीके से। ठीक, एकीकरण करने के बाद में 2015 आता है और 2015 में जो है SEL जो सील है, ठीक है, इसका विकास कर देते हैं। SEE Learning का जो है वो विकास जो है वो डेवलपमेंट जो है वो कर देते हैं। तो ये इसका विकास क्रम है। दलाई लामा 1998 से इससे जुड़े हुए रहे हैं, विभिन्न ऑर्गेनाइजेशंस में वो पार्टिसिपेट करते रहे और SEL में उन्होंने एथिकल शब्द और जोड़ दिया। तो ये इसके एक डेवलपमेंट की क्या एक हिस्ट्री है, एक इतिहास है छोटा सा। ये सब मैं इसलिए आपको विस्तार से बता रहा हूं ताकि हमको पता रहे कि किस तरीके से ये पूरा कॉन्सेप्ट आया है, हम विस्तार से इसको समझ सकें, अच्छे से जान सकें। अब जो SEL जो आया, SEL जो विभिन्न एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में जो आया था, तो ये कैसे सिखाया जाता था? तीन स्टेज में सिखाया जाता था। तो कैसे सिखाया जाता था तीन स्टेज में, वो मैं आपको बता देता हूँ। वैसे हमारे जो स्कूल है वो तीन स्टेज में ही काम करते हैं, आप देखते होंगे। तो कैसे काम करते हैं तीन स्टेज में? प्राइमरी लेवल पे, मिडिल लेवल पे और सेकेंडरी लेवल पर। या एक तरीके से हम ऐसे कर देते हैं, प्राइमरी, हाई स्कूल और प्राइमरी, मिडिल, सेकेंडरी, ऐसे कर दो, ठीक रहेगा। वहां पे जो उन्होंने SEL में जो तीन शब्द जो दिए गए थे वो तो प्राइमरी, सेकेंडरी और हाई, तीन चीजें दी गई थी, तीन शब्द दिए, प्राइमरी, सेकेंडरी और हाई। तो तीनों ही जगह कैसे सिखाते थे? तो प्राइमरी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में कैसे सिखाते थे? प्राथमिक जो शिक्षण शिक्षण संस्थान जो रहते हैं, आंगनवाड़ी हो गई, प्राथमिक स्कूल हो गए, प्राइमरी नर्सरी स्कूल हो गए, प्राइमरी क्लासेज हो गई वहाँ, तो पाँचवीं तक हमारे यहाँ India के हिसाब से पाँचवीं तक मान लो आप, आप चाहो तो हाँ पाँचवीं तक मान सकते हो। फिर उसके बाद छठी से लेकर के आठवीं तक मान लेंगे और फिर नवीं से लेकर बारहवीं तक मान लेंगे, कॉलेज को भी उसी में शामिल कर देंगे। प्राइमरी में कैसे सिखाएंगे, तो वो क्या करेंगे, प्राइमरी में आपको इमोजी जानते हो आप, जानते ही होंगे, भेजते ही होंगे व्हाट्सएप पर। अब क्या करेंगे वो प्राइमरी स्टेज पे बच्चों को केवल अलग-अलग तरीके के चेहरे दिखाएंगे और चेहरा देख करके पहचानना है कि किसी के चेहरे पर किस तरीके के भाव हैं, गुस्सा है, डर है, भय है, चिंता है, जो बेसिक इमोशंस हैं। कुछ ऐसे इमोशंस होते हैं जिनमें अंतर करना बड़ा कठिन काम हो जाता है, जैसे कि एंगर है कि रेज है। एंगर एक वर्ड होता है, एक होता है रेज, आर ए जी, ये दोनों गुस्से से ही संबंधित हैं। इसको गुस्सा कह लो, वैसे सटीक हिंदी अर्थ नहीं है, इसको क्रोध कह लो। तो दोनों में क्या फर्क है, तो इस पे छोटे बच्चे नहीं बता सकते, कुछ तो बड़े लोग भी नहीं बता पाएंगे, लेकिन सबको पता चलता है गुस्सा है क्या क्षणिक चीज है, क्रोध जब किसी पे लंबे समय तक गुस्सा रहो तो वो क्रोध में बदल जाता है, प्रतिशोध की भावना जिसमें आ जाए उसको रेज कह देते हैं। तो बेसिक जो इमोशंस रहते हैं उनको ही सिखाया जाता है, गुस्सा, प्रेम, भय, इस तरह की छोटी छोटी चीजें, ये सारी चीजें बताएंगे। फिर कुछ तरीके के चित्र दिखाएंगे, फिर वीडियोज दिखाएंगे और भावनाओं को प्रदर्शित करेंगे और बच्चों से कुछ एक्टिविटी करने के लिए कहेंगे और एक्टिविटी करने के बाद बच्चों से कहेंगे कि बच्चों बताओ आपने कैसा महसूस किया, आपने जब ये किया तब आपको गुस्सा आ रहा था, डर लग रहा था, कैसा लग रहा था। तो वो सब कुछ कहाँ सिखाते हैं, प्राइमरी स्टेज में सिखाया जाता है, SEL के अंतर्गत, SEE Learning के अंतर्गत नहीं, SEL के अंतर्गत। इसके बाद कौन सा आता है, सेकेंडरी। सेकेंडरी पर इससे थोड़ा ऊंचे लेवल पे हम चले जाएंगे। यहां पर हम क्या सिखाएंगे, empathy सिखाएंगे। empathy क्या होता है, सिंपैथी क्या होता है, पिटी क्या होता है, कंपैशनेट क्या होता है, टॉलरेंस क्या होता है, ये सब अलग-अलग जो है क्या होते हैं, इमोशंस होते हैं, जिनको हम आगे विस्तार से मैं पढ़ाऊंगा, क्योंकि compassion जब आएगा टॉपिक हमारा तो compassion को समझाने के लिए जरूरत पड़ेगी कि empathy और सिंपैथी का डिफरेंस मैं आपको बताऊं। और empathy और सिंपैथी का डिफरेंस बताऊं तो empathy, सिंपैथी और करुणा तीनों का आपस में क्या रिलेशन है वो मैं आपको बताऊं, और तीनों में डिफरेंस क्या है वो भी मैं आपको बताऊं। साथ में हम उसमें टॉलरेंस को भी शामिल करेंगे। टॉलरेंस, टॉलरेंस जो भी कहते हो, टॉलरेंस कहते होंगे। होता क्या है कि देखो सिंपैथी जो बात होती है भाई, सिंपैथी छोटे बच्चों को तो सिखा ही नहीं सकते आप। छोटा बच्चा तो बहुत मतलब अपनी बेसिक क्षमताएं, बेसिक नीड्स पूरी करने की तरह होता है ना, कि भूख लग रही है मेरे को खाना खाना है, तो उसमें empathy नहीं होती। कई बार आपने देखा होगा कि छोटे बच्चा ऐसा होगा कि झगड़ा हो गया तो रो गया, बहुत ज्यादा झगड़ा हो गया, शोर शराबा सुना, वो रोना शुरू कर दिया, तो बेसिकली उसमें empathy नहीं है। या मम्मी या पापा में से कोई फिसल गया, उनके चोट लग गई बहुत जोरों से, वो उन्होंने रोना शुरू कर दिया तो उनको देख करके रो रहा है, तो वो empathy नहीं है।
उसको empathy हम नहीं कहते, उसको हम कहते हैं, आप कह, कह सकते हैं उसको इमोशन इमिटेशन, उसको हम कह सकते हैं, भावनात्मक नकल हम कह सकते हैं। जब बच्चे भावना को ना समझ रहे हैं, आपके इमोशंस को नहीं समझ पा रहे, लेकिन आप जो इमोशंस व्यक्त कर रहे हैं वो भी उस इमोशन को के साथ में बहे जा रहे हैं, तो उसको हम कह देते हैं। तो <clears throat> नहीं सिखाई सकती। दो से नौ साल के जो बच्चे होते हैं उनमें भी empathy की संभावना बहुत कम होती है, लेकिन हाँ नौ साल के बाद ये empathy सिखाई जाती है। नौ साल के बाद empathy सिखाना शुरू किया जा सकता है बच्चों को। सबसे सही समय है जब बच्चा नौ दस साल का है तो उसको हम empathy यानी कि समानुभूति इसको हम कहते हैं हिंदी में, सिखाना हम जो है क्या कर सकते हैं, शुरू कर सकते हैं। बच्चों को ये समझाना कि भाई दूसरा इस समय कैसे फील कर रहा होगा, तो ये है। इसमें बच्चों को अलग अलग सिचुएशन दी जाती है कि तुम उसकी जगह होते तो क्या करते, तुम उसकी जगह होते तो क्या करते, फलानी सिचुएशन में तुम होते तो क्या करते, वो सब कुछ। और नेक्स्ट स्टेज पे आपका क्या आता है, हाई स्कूल कह लो, या नौ से बारह कह लो, या दस से कॉलेज कह लो, आप ग्यारह से कॉलेज कह लो, जो आपको इच्छा हो। यहाँ हम नौ से तेरह या चौदह साल तक ले सकते हैं और चौदह साल से ऊपर हाई स्कूल ले सकते हैं। तो हाई स्कूल में क्या सिखाएंगे हम? हाई स्कूल में हम सिखाएंगे स्ट्रेस मैनेजमेंट, तनाव प्रबंधन। तनाव प्रबंधन, तनाव प्रबंधन को ये अंग्रेजी में क्या कहते हैं, स्ट्रेस मैनेजमेंट। कि किस तरीके से जीवन में जो विभिन्न सिचुएशंस में जो तनाव आते हैं उनको हमें कैसे हैंडल करना है, किस तरीके से हैंडल करना है, किस तनाव को लेकर के चलना है, किसको लेकर के नहीं चलना है। जैसे परीक्षा का भय, एक सिचुएशन तक परीक्षा का भय बना रहे तो ठीक रहता है, या चिंता जो है वो एक लिमिट तक चिंता बनी रहे तो ठीक रहता है, क्योंकि व्यक्ति उसमें अच्छा प्रदर्शन करता है। लेकिन चिंता जरूरत से ज्यादा हो जाए तो फिर वो क्या कर देती है, डिप्रेशन का रूप ले लेती है। एंजाइटी यदि बहुत ज्यादा बढ़ जाए तो किसका रूप ले लेती है, डिप्रेशन का रूप ले लेगी। एक लिमिट तक वो टेंशन है, एक लिमिट तक वो एंजाइटी है, और एंजाइटी एक लिमिट के बाद बढ़ जाए और ज्यादा लंबे समय तक कंटिन्यू रहे तो डिप्रेशन में बदल जाएगी। यदि हम उसका ग्राफ बनाना हो तो यदि ऐसे चल रही है ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, पर ऐसे भी यदि लंबे समय तक चलती रही तो क्या हो जाएगा, ये ऐसे बढ़ना शुरू हो जाएगी, और जैसे ही ये बढ़ेगी यहाँ पे ये डिप्रेशन हो जाएगी, यहाँ पे एंजाइटी है, ठीक। यानी कि टाइम के साथ बढ़ भी रही है, ऊंचा ऊपर भी जा रही है। यदि यहां तक बनी हुई थी तो यहां आदमी अच्छा परफॉर्मेंस परफॉर्मेंस करेगा, लेकिन यहां के बाद जो है उसका परफॉर्मेंस जो है वो बहुत ज्यादा नीचे आ जाएगा। तो स्ट्रेस मैनेजमेंट इसलिए सिखाया जाता है कि भाई किसी भी चीज की टेंशन लेनी है, तनाव लेना है, एंजाइटी हो रही है, ठीक है, एग्जाम की एंजाइटी एक लिमिट तक ठीक है, एक जरूरत से ज्यादा लिमिट हो जाएगी तो किसमें बदल जाएगा, स्ट्रेस में बदल जाएगा, तनाव में बदल जाएगा। दूसरी चीज हम उसको क्या सिखाएंगे, परसुएशन।
परसुएशन के लिए एग्जैक्ट हिंदी वर्ड क्या कहेंगे? परसुएशन का मतलब क्या होता है? जैसे एक नेता जो होता है आपको अपने साथ बहा ले जाता है और वो आपको अपने लिए कुछ भी करवाने के लिए तैयार हो जाता है, इसको परसुएशन कहते हैं। जैसे कि जो मार्केटिंग नेट, नेटवर्क मार्केटिंग वाले जो लोग होते हैं वो परसुएट करने का काम करते हैं कि किसी भी व्यक्ति को इस तरीके से समझाना कि तेरा फायदा इस काम में है, वो परसुएशन सिखाते हैं। और क्या सिखाते हैं? ConflictResolution, ConflictResolution यानी कि किसी भी समस्या में तनाव होने पे, विवाद की स्थिति पे उसका समस्या यानी कि विवाद को कैसे सुलझाया जाए, विवाद सुलझाना सिखाया जाएगा। और क्या सिखाएंगे? सेल्फ रेगुलेशन, खुद को कैसे नियमित रखना है। सोशल स्किल्स इसमें सिखाई जाएंगी, हालांकि बचपन से ही सिखाएंगे सोशल स्किल्स, थोड़ी थोड़ी यहां पर हाई लेवल की सिखाई जाएंगी। और यहीं पे क्या सिखाया जाएगा? एथिकल रीजनिंग, जो मैंने आपको नैतिक निर्णय लेने की जो बात कही थी उसको कहते हैं एथिकल रीजनिंग, तो वो भी यहां पर हम सिखाएंगे। तो ये हमारा पूरा का पूरा क्या है, इसका एक विकास क्रम है, इसका एक पूरा डेवलपमेंट है कि किस तरीके से SEE Learning का डेवलपमेंट हुआ है। SEL में क्या-क्या पढ़ाया जाता था, हालांकि SEL को थोड़ा सा और देखेंगे अभी हम, तो आगे बढ़ते हैं। आगे हम देखेंगे थोड़ा सा Daniel Goleman के बारे में आपको बता देता हूं, क्योंकि वो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं इस अवधारणा से जुड़े हुए, इस कॉन्सेप्ट से जुड़े हुए। तो Daniel Goleman के बारे में कुछ जानकारी होना ठीक रहता है, ताकि आगे आप किसी को भी ये कॉन्सेप्ट समझाओ तो हिंदी में ही लिख देता हूं मैं, Daniel Goleman. तो Daniel Goleman की यदि हम बात करेंगे तो अमेरिका के व्यक्ति हैं और शायद 1940 या 50 के आसपास इनका जन्म हुआ और हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से ही इन्होंने पढ़ाई लिखाई की है, वहीं से डॉक्टरेट भी इन्होंने की। बाद में द न्यूयॉर्क टाइम्स था, उसमें ये कॉलम वगैरह लिखने लग गए, उसके एडिटर वगैरह कुछ बन गए। फिर उन्होंने वहीं काम करते करते अपनी एक बुक लिखी 1995 में, जिससे इनको सबसे ज़्यादा प्रसिद्धि मिली, उसको कहते हैं EmotionalIntelligence. हालांकि वो जो अवधारणा है वो इनके पहले भी कई सारे लोगों के द्वारा प्रयोग में लाई गई थी, लेकिन बाय भाई इनको मिल गई सबसे ज़्यादा लाइमलाइट इनको मिल गई, बनाई उन्होंने भी थी ना। जैसे साउथ की बहुत सारी फिल्में होती है ना, उनको इतनी ज़्यादा रिकॉग्निशन नहीं मिलती, लेकिन उसी का रीमेक कई बार हिंदी बॉलीवुड में बन जाता है और हर कोई उसको वो बहुत ज़्यादा फेमस हो जाती है। जैसे साउथ की सिंघम इतनी फेमस नहीं है जितनी बॉलीवुड की है, तो बा भाई ज़्यादा कोई दूसरा लूट लेता है। तो ऐसा कुछ Daniel Goleman की EmotionalIntelligence वाली अवधारणा के साथ में भी हुआ, उस पर हम आगे पढ़ेंगे। तो EmotionalIntelligence Why it's more important than IQ, वही वाली पुस्तक है जिसके बारे में हम बात कर रहे थे। और यही सब कुछ है इनके बारे में। <clears throat> कई सारे लेख इन्होंने लिखे हैं। इसके अलावा EmotionalIntelligence पे भी इन्होंने एक पुस्तक लिखी और उस जो SEE Learning पे भी एक पुस्तक लिखी है। और जो SEE Learning पे जो इनकी पुस्तक है उसका नाम है triple focus. Triple focus, triple focus इन्होंने लिखी, a new approach to education, a new approach to education, triple focus इन्होंने एक और पुस्तक लिखी। और इनके साथ में ये अकेले नहीं थे इस पुस्तक को लिखने में, पीटर सेंजे भी शामिल थे, पीटर सेंजे। तो इन दोनों ने मिलकर के ये पुस्तक लिखी, triple focus a new approach to education. यही पुस्तक प्रमुख रूप से SEE Learning पे बेस मानी जाती है, सबसे इंपॉर्टेंट बुक SEE Learning के लिए यही मानी जाती है, triple focus a new approach to education. Clear है? अब हम इसके रिसोर्सेज के बारे में देख लेते हैं कि आखिर इसके रिसोर्स कौन-कौन से हैं SEE Learning के। तो एक तो ये रिसोर्स, तो एक रिसोर्स तो यही हो गया DanielGoleman वाला ही। और दूसरी पुस्तक क्या हो गई, EmotionalIntelligence हो ही गई, why it's more important than IQ. लिख दूं क्या, why it's more important than IQ लिख लेना है ना। एक तो ये DanielGoleman की हो ही गई। एक और रिसोर्स में हम दलाई लामा साहब को ले आएंगे और इनकी पुस्तकों को लिख ले, का नाम लिख लेंगे। तो दलाई लामा की पुस्तकों की यदि हम बात करेंगे तो कौन सी है दलाई लामा साहब की पुस्तक का नाम? Beyond religions, beyond religions, a new a new approach for millennium, या ethics for a new millennium, sorry ethics for a new millennium. Ethics, ethics शब्द का मतलब हम आगे जानेंगे ना विस्तार से। Ethics for a new millennium, millennium, ठीक है, स्पेलिंग मेरे को याद नहीं है, तो millennium, M I double L E N M I U M, यही है क्या? ठीक है। तो ये पुस्तक उसने लिखी दलाई लामा साहब ने, बियॉन्ड रिलीजन्स और ethics for a new millennium. और क्या है, MindfulnessInEducation, एक और पुस्तक का क्या, क्या नाम है, mindfulness, mindfulness in education, mindfulness. तो mindfulness से मेरे को एक बात याद आई, किसी ने कहा कि यार आज तो ना सर में थोड़ा भारीनेस सी महसूस हो रही है। बोला भारीनेस, भारीनेस क्या होता है? बोला भारीनेस नहीं जानते क्या, हैवीपन यार। तो ऐसे करके, तो MindfulnessEducation ये है, और जेनिंग्स, डॉक्टर जेनिंग्स के द्वारा ये लिखी गई है। इंपॉर्टेंट नहीं इतना, और नहीं भी पता रहेगा तो भी चलेगा, ऐसे कोई इशू नहीं है, बस थोड़ी सी जानकारी है वो पता रहे तो ठीक रहता है। एक और पुस्तक है education for a sustainable future, education for a education for a sustainable future एक और जो है वो बुक है। और ये जो बुक जो लिखी गई है वो किसके द्वारा लिखी गई, डॉक्टर रॉबर्ट फ्रोसर ऐसे करके कुछ नाम है, डॉक्टर रॉबर्ट फ्रोसर, उनके द्वारा। तो मैंने तो Daniel Goleman और दलाई लामा की बुक याद रहे रहे तो उतना काफ़ी है। Emotional intelligence, triple focus, beyond religions, mindfulness in education, चार खूब है। तो आगे देख लेते हैं, आगे इसमें क्या है। हाँ, ऑनलाइन रिसोर्सेज की भी हम इसमें बात कर लेते हैं। ऑनलाइन रिसोर्स में यदि आप देखोगे तो कुछ साइट्स वगैरह ही हैं, और तो क्या है, जैसे CASEL की साइट है, उस, उसको हम अध्ययन कर सकते हैं, उसको हम रेफर कर सकते हैं, वहां से भी आप SEE Learning के बारे में खूब सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, है ना। CASEL की फुल फॉर्म क्या मैंने बताई थी, collaborative for academics, collaborative for academic SocialEmotionalLearning. इसके अलावा आप SEE Learning की वेबसाइट जो है वहां पे भी जा सकते हो। SEE Learning की वेबसाइट है इसी, इसी, ठीक है, SEE Learning सर्च करोगे तो आएगा। और <clears throat> एक और साइट है the greater good science, the greater good science, ये भी है, यहां से भी आप इसके बारे में जानकारी और ज्यादा विस्तार से पढ़ सकते हो। दलाई लामा की पुस्तक मैंने आपको बताई दी। एक और पुस्तक है a force for good, a force for good, ये किसकी पुस्तक है, दलाई लामा साहब की पुस्तक है ए फोर्स फॉर गुड, ये भी आप देख सकते हो। Daniel Goleman की बुक मैंने आपको बताई दिया। डॉक्टर थमटेन जिनपा और हैं, उनका भी कुछ वर्क है, तो रेफर करेंगे, सर्च करोगे तो मिल जाएगा, ऐसे कोई इशू है नहीं। अब हम इससे जुड़े हुए प्रमुख संस्थानों की बात हम कर लेते हैं कि SEE Learning से जुड़े हुए प्रमुख संस्थान कौन-कौन से हैं जिन्होंने इसको डेवलप करने में और इसको आगे बढ़ाने में योगदान दिया है। ये सारी जानकारी हम क्यों प्राप्त कर रहे हैं, ताकि इस कॉन्सेप्ट हमारा एकदम क्लैरिटी हो जाए, बेसिक पूरा पता रहेगा तो समझने में, कॉन्सेप्ट बनाने में काफी ज्यादा आसानी रहती है।
नहीं तो क्या होता है कि कुछ पता रहता नहीं और <clears throat> बिना कुछ पता किए ही यदि हम पढ़ते हैं तो बहुत अच्छे से क्लैरिटी आ नहीं पाती है। और मुझे व्यक्तिगत तौर पे <clears throat> ऐसा लगता है कि कॉन्सेप्ट पूरा अच्छे से गहराई से पता हो तो पढ़ने में ज़्यादा मज़ा आता है, समझने में ज़्यादा मज़ा आता है, समझाने में ज़्यादा मज़ा आता है। तो सबसे पहली जो <clears throat> चीज़ है इससे वो जो जुड़ी हुई है वो मैंने आपको पहले ही बताई थी, EmoryUniversity. EmoryUniversity, इमोरी विश्वविद्यालय आप कह लो, EmoryUniversity. तो ये कहाँ पे है? अटलांटा में, जॉर्जिया स्टेट है, यूएसए का वही है। तो EmoryUniversity है। EmoryUniversity में ही मैंने आपको संस्था बताई थी, the centre for contemplative, the centre for contemplative science and compassion based ethics. तो वो इसके लिए एक जगह है, इमोरिया, EmoryUniversity में ही उसका एक हिस्सा ही है। और यदि हम देखेंगे तो दलाई लामा फाउंडेशन है हमारी, हिंदी में लिख देता हूँ, दलाई लामा फाउंडेशन। दलाई लामा फाउंडेशन भी इसके साथ में मिलकर के काम कर रही है। इसके अलावा ई एस आर एक संस्था और है, ठीक है, educators for social responsibility, educators for social responsibility ये भी है, ये भी वहीं यूएसए में ही है। और इसके अलावा कुछ स्कूल, कुछ एक प्रोजेक्ट चलाया है इन्होंने, और वो क्या प्रोजेक्ट चलाया है, कंपैशनेट स्कूल प्रोजेक्ट, करुणामयी विद्यालय, हिंदी में लिख देता हूँ लोग, करुणामयी विद्यालय। ये एक प्रोजेक्ट चलाया है जहां विद्यालयों को कंपैशनेट होना सिखा रहे हैं। तो अमेरिका में जन्म हुआ, इन सब चीज़ों से आगे बढ़ा। वर्तमान में SEE Learning की जो अवधारणा है बीस देशों में ही पहुंची है अभी तक, धीरे धीरे और ज़्यादा आगे बढ़ रही है। इनमें भारत है, साउथ अफ्रीका है, भूटान है, <coughs> अमेरिका है, ब्राजील है, तो कई सारे देश हैं उनमें ये चल रही है। तो ये सब है इसके बारे में। अब यदि हम आगे इसके बारे में कुछ और देखें तो वो हम देख लेते हैं कि आगे इसमें और क्या है। तो हम आगे इसमें और क्या देख सकते हैं, आगे हम देख सकते हैं कि SEL और S E, S E L और SEE Learning में क्या रिलेशन है। SEL और SEE Learning में क्या रिलेशन है। हालांकि वैसे तो मैंने ये सब विस्तार से आपको बता दिया है और बताने की कोई विशेष आवश्यकता है नहीं, जो रिलेशन है वो अच्छे से बता ही दिया है। अब हम जो हमारा SEE Learning का जो मेन कॉन्सेप्ट है उस पर हम बात करेंगे कि भाई क्या है SEE Learning का मेन कॉन्सेप्ट, क्या नहीं है, और उस पर हम नेक्स्ट वीडियो में चर्चा करेंगे। यदि आपको कुछ जानना ही है इसमें तो क्या है, हम क्या कह सकते हैं कि SEE Learning SEE Learning is S E L two point O. S E L two point O का नाम ही क्या है? SEE Learning है। S E L two point O का मतलब जैसे रोबोट फिल्म आई थी ना, रोबोट टू पॉइंट ओ जो मूवी आई थी दूसरी है, उसका वर्जन आ गया, तो ऐसे इसका SEL का सेकंड वर्जन ही SEE Learning है। ये आप ध्यान रखोगे तो हमेशा ही अच्छे से रहेगा। तो उसमें जैसे मैंने आपको बात बताई थी कि SEL में पांच चीजों की बात बताते थे, SelfAwareness बताते थे, सेल्फ मैनेजमेंट बताते थे, सोशल, सोशल अवेयरनेस बताते थे, फिर उसके बाद में रिलेशनशिप स्किल बताते थे, और पांचवा जो बताते थे वो था रेस्पॉन्सिबल डिसीजन मेकिंग। अब कोई ये पूछ ले कि भाई SEE Learning और SEL 2.0 आया तो क्या सुधार हुआ, क्या नई नई चीजें जोड़ी हुई हैं, तो सबसे पहला क्या चीज जोड़ी उन्होंने, अटेंशन जोड़ी, ध्यान का कौशल जोड़ा। हिंदी में लिख देता हूं, ध्यान का कौशल। क्या क्या नई चीजें जोड़ी हैं SEL में SEE Learning ने, तो पहली चीज क्या जोड़ी, ध्यान का कौशल, ठीक है, cultivating the skill of attention. Second चीज जो जोड़ी है वो है, अ, फोकस ऑन ethics, यानी कि नैतिकता पर, नैतिकता पर विशेष ध्यान, दूसरी चीज जोड़ दी। तीसरी चीज जो जोड़ी है वो क्या जोड़ी है, compassion, compassion जोड़ दी, यानी कि करुणा, करुणा की इंपॉर्टेंस। और लर्निंग इमोशंस, की भावनाओं की समझ बनाना, भावनाओं की पहचान कर पाना कि कौन सी स्थान पर कौन सी भावनाएं प्रदर्शित करनी है, कौन सी नहीं करनी है, हमारे शरीर में क्या प्रतिक्रियाएं हो रही हैं, उन प्रतिक्रियाओं के आधार पर हमारी बॉडी जो है वो किस तरीके का रेस्पॉन्स कर सकती है, तो वो सब कुछ। और कुछ छोटी-मोटी चीजें जोड़ी हैं, जैसे कि बॉडी अवेयरनेस भी जोड़ी है, यानी कि शारीरिक जागरूकता। शारीरिक जागरूकता का मतलब क्या है कि आपके शरीर में कंपन हो रहा है, गुस्सा आता है तो मुझे शरीर कांपने लग जाता है, गुस्सा आता है तो मेरी आंखें लाल हो जाती हैं, गुस्सा आता है तो मेरी जबान हल-, हकलाने लगती है, डर लगता है तो मेरी जिल्द जोड़ों से धड़कता है, पेट में गुड़गुड़ी होने लगती है। तो इन सबको पहचानना और पहचान करके अपने आप को कंट्रोल करना कि अरे यार मेरी बॉडी में ऐसा हो रहा है, ऐसा हो सकता है, ऐसे आ सकता है, ऐसा इमोशन हो सकता है, तो मैं कंट्रोल करना सीखूं, जागरूक हो पाऊं अपनी बॉडी के प्रति अच्छे से। और क्या बढ़ाना है, लचीलापन, रेजिलियंस, रेजिलियंस, रेजिलियंस कहते हैं, लचीलापन उसको कहते हैं। इसके बाद में वो बस सारी बात बताई दी। और लास्ट में एक और चीज है, वो है ह्यूमन वैल्यूज, मानव मूल्य। ये मानव मूल्य या नैतिक मूल्य, ये चीजें भी जोड़ी हुई है और ये सब SEL में जोड़ी हैं SEE Learning के माध्यम से।
तो ये क्या हो गया हमारा एक तरीके से विकास क्रम हो गया कि किस तरीके से SEE Learning का डेवलपमेंट हुआ है, क्या विकास क्रम रहा है इसका। नेक्स्ट वीडियो में, अब हम इस वीडियो के लिए इतना काफ़ी है। आपके कोई सवाल हो तो पूछ सकते हो, कोई भी कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन है पूछ सकते हो, किसी व्यक्ति को लेकर, किसी संस्था को लेकर, किसी वर्ड को लेकर के कोई कंफ्यूजन है, कैसे इसका ओरिजिन हुआ, इस वर्ड के असलियत में मायने क्या हैं, आपको कोई चीज़ समझ में ना नहीं आ रही, जैसे इमोशन और फीलिंग में क्या अंतर है आगे हम बता देंगे। किन्हीं भी दो चीज़ों में अंतर समझ में नहीं आ रहा आपको, जैसे कि नहीं समझ में आता कि भाई जैसे कि कि एंगर और रेज, जैसे मैंने आपको बताया, इन दोनों इमोशंस में क्या डिफरेंस हो सकता है, तो इंटेंसिटी का अंतर है, वो हम चर्चा भी कर लेंगे। या फिर इस तरीके के किसी भी दो इमोशंस में आपको अंतर जानना हो अच्छे से प्रामाणिकता के साथ में, तो आप कमेंट कर सकते हो, मैं पूरी कोशिश करूंगा अच्छे से जवाब देने के लिए। नेक्स्ट वीडियोज में हम क्या पढ़ेंगे, SEE Learning का परिचय हम पूरा प्राप्त करेंगे कि SEE Learning क्या है, पूरा विस्तार से देखेंगे, एक एक शब्द को विस्तार से लेते हुए। उसके बाद में नैतिकता वगैरह इन सबको हम अच्छे से देख लेंगे और फिर आगे हम बढ़ते चले जाएंगे। देखिए मेरे को एक गाना याद आ रहा है कि तुम इतना जो मुस्कुरा रहे हो क्या गम है जिसको छिपा रहे हो। तो वो क्या चीज़ होती है, वो वही चीज़ होती है कि भाई एक अच्छे से जिसको SEE Learning आती है, जिसका EmotionalIntelligence अच्छा है, वो समझ पाता है कि यार ये बातें तो इतने हंस हंस के कर रहे हो लेकिन सच कुछ और ही है यार, है ना, असली बात बता दो यार, क्या घुमा फिरा रहे हो यार, ऐसे क्या करते हो, तो वो SEE Learning। तो नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, चलिए, और तो धन्यवाद, नमस्कार। कोई भी सवाल किसी भी तरीके का कुछ भी जरूर पूछिए, किसी भी शब्द को लेकर के प्रामाणिकता के साथ में, परिभाषाओं के साथ में, कॉन्सेप्चुअल के साथ में, उससे रिलेटेड कोई बुक का नाम होगा तो उसके साथ में मैं पूरा प्रामाणिकता के साथ में जवाब देने की कोशिश करूंगा। सवाल जरूर पूछिएगा कमेंट बॉक्स में। तो चलिए, धन्यवाद, नमस्कार।